वेलकम फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे इस NCIT के चेप्टर नंबर 7 IP जो क्लास 11 है उसकी जो न्यूसलिवर्स है 2020 की कोड़ेंगा बुक कर डिसकस कर रहे हैं अगर आपने इससे पिछले वीडियो नहीं दिया है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँ हूँ कि पिछले वीडियो जरूर देखिए कि उसके बाद ही आपको यहां की वीडियो समझ आप आएगा देखिए इसमें जो नेक्स्ट आपिक हम बात करेंगी तैट इस रिलेशनल ड डाटबस मोडल के अंदर बैसिकली क्या डिफरेंस है ते डिफरेंट तैपस अव डीवेमस मोडल्स अलड़ी अवलियबल है वो सारे मार्केट में एंड देर क्लासिफिकेशन इस डन बेस्ट ऑन अंडरलेंग डाटबस जो अलड़ी डाटबस मोडल हमारे है उसके उपर इ डैटा को कैसे उसका डिफाइंड किया गया है और कैसे उसको और दे क्या डाटबस में बात करेंगे कि इसका रेलेशनिश्ट क्या एक टبل का दूसरे टेबल के साथ and constants का कि आ है कि tam चीज़ हम कहते हैं उन्हें कॉंस्टेंट बोले जाता है इसको हम सबसे कॉमन डाटाबिस महाते हैं अधर टाइपस ओडा मोडल ज्यते कि आपका अप्जेट डाटा मोडल भी होता है एंटिटी डाटा मोडल भी कहते हैं डाटा मोडल भी है लेकिन हमारे जो चाप्टर है जो हमारे स्लेबस है उसके अकोड़े हम सिरफ डीबी अधर डाटाबिस मेर्जमेंट सिस्टम की ही बात करेंगे देखते हैं इसमें डी डाटाबिस मोडल में टेबल्स आर कार्ड रिलेशन जो टेबल होते हैं उनकों बोलते हैं ठीक है एंड दीज अर काल्ड़ अट्रिब्ट से नया नाम दिया गया इन कोलम्स को में ट्रिविट कहते हैं पूरी टेबल को में रिलेशन कहते हैं और जो एक प्रट्पर रो होती है जैसे एक रो है दूसरी तीस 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 चौथी यह सब किस रोस जो है इन सब कॉम टपल्स या रोस कहा जाता है कि इसी पर आते दो बार आप टॉपिक पर इस टेपल है जब मल्टिपल कॉलम्स वेर इच कॉलम नेम शुट भी यूनिक सबकर के अंगदर एक ही नाम से दो कॉलम नहीं हो सकते सबका यूनिक नेम होना चाहिए ऑबसली तो अंडेस्टू इसमें जाड़न की आईड़न का नेम गार्जन का फॉन नमबर और एड्रेस के बारे में बात हो रही थी उसी टेबल के आगे नेचे जिक्र किया गया है तो इसमें देखिए यहां पर यह बात कर रहा है कि इस टेबल के अंदर रिप्रेजेंट किया था हमने पर्टिकलों गार्जन का डाटा एंड है रिलेटेट वेल्यू गार्जेंट इड और गार्जेंट का नेम एड्रेस उसका क्या है फोन नमबर क्या है यह सब चीजे हमने अलग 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 अट्रिबूट के साथ डिस्क्राइब किया था एटेबल कंटेंस कंजिस्ट ऑफ दे कलेक्शन और रिलेशन उसके नतर बहुत साथ रिलेशनशिप होते हैं उसी कहिं आरड़ीव में सका का कैते हैं मोटल में इसमें रिलेशनशिप होना जरूरी है अलग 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 देखिया क्या होगा इडिस इंपोर्टन टू नोट हेर डेटेटर डैड़ेशन इन डाटाबेस आर इंडिपेंडेंडेंट टिंपल्स जब हम एक टेबल हम एक रिलीच्ट डियाटाबीस के बारे में बात करते हैं तो है data कहते हैं वो independent नहीं होता मादफ्छ बादल माल लेघंडेल नहीं होगी और किसी डूशरी के साथ रिलेयटिद होगी साथ होगा with each other दूसरी टेबल का association होगा जाते एक्जाम्बल एक्जाम्बल एक्टेंडेंस की पर बात करी थी has the attribute roll number which links it with the corresponding student record in the student table में से करेगा देखिए हैं इसको figure के थुरू बदाया गया चिद्री के से काफी कि यह थे कि हमारा ये guardian का table है इस guardian का table के तरह तो guardian ID है वही किया गया है और इधा को यह relationship बताने के लिए इस टाइप के symbols का यह arrows का इस्तिमाल किया जाता है ऐसे ही student table का और attendance table में क्या common है that is roll number यह roll number आपने इसमें भी लिया है और इसमें भी लिया है तो यह दोनों का आपस में related हो गया ठीक है तो these attributes are related यह column सापस में related है यह इस से related है और यह इस से related है उसी की बात करना है similarly GUID is placed in the student table for extracting guardian records details of the particular student if linking attributes are not there in appropriate relation अगर नहीं होगा relation on the table it will not be possible to keep the database in correct state इस case में database आपका correct state नहीं माना जाएगा अगर एक में attribute वो particular miss है तो relationship के बात हो रही है and retrieve valid information from the database हम नहीं कर भाएंगे इसी figure को जाते उपर अभी बताया गया था figure 7.3 में shows the relationship database student attendance along with the three relations के बारे में बात हो रही थी इसका उमने पहले एक figure में भी देखा था यहां पर इस टेबल में ठीक इस figure पर हमने चीज़ को इससे बिछली वीडियों पुरे डिस्क्राइब कर चुकिंगे database होता है अलग अलग tables होती है इनका अपस में query के थूर रिजल्ट ले आ जाता है query भी पास करता है और फिर इस database में निकल के query के result आता है तो आगे देखिए इसी टेबल के बारे मताया वाई इन्होंने relationship schemes along with the descriptions of the student attendance database देखिए कैसे इसको describe किया गया है यहाँ पर student की बटिकलो टेबल थी यह वाली इसके अंदर role number name और date of birth और guardian ID है ठीक है इसी तरीके से attendance वाली table के अंदर यह सब बटिकलो fields है जिसका यह describe किया गया date on which the student हम पहले पी जिखर कर चुके है यह understood भी है attendance status क्या present है यह absent है तो वह सब बटाए गई है ऐसे guardian की details के अंदर guardian ID है name है उनका phone number है और address है एक्स देखते हैं इसमें each triple that means row triple का मतलब रो ही होता है in the relationship relationship को इसमें table कहते है corresponds to the data on a real world entity is related होता है for example the student guardian and attendance is a real world entity is actual में ऐसा होता है यह imaginary things नहीं है in guardian relation each row represents the facts about the guardian के बारे में बताता है and each column name in the guardian table is used to interpret the meaning of data stored under that column इस से related करता है वो यह database that is modeled on relational data model concept is called the relational database अगर यह इस model के concept को follow करता है यह उस relationship data कहते है relational database का जाता है यहां पर देखेंगे फिकर 7.4 में जासे नोपर जिगर किया था यह बहुत है फिकर 7.4 यह बहुत है ठीक है इसमें हमने जब बुरा जिगर सब्सक्राइब करते हैं किस तरीके से आब इसमें आगे बता रहा है गार्जेन विद सम पॉप्लेटी डाटे के साथ काफ़ शिटेर के तरह बताए गया है इसमें जो बता इतना दहान लखना जो नमबर ऑफ एट्रिब्यूट्स होते हैं उन्हें हम डिगरी बोलते हैं देखो नमबर ऑफ एट्रिविट्स बरन टू थ्री फॉर है इसमें तो चार्ट डिगरी हो गई cardinalty क्या होता है number of rows ठीक है यहाँ पर देखिए one two three four five five इसके records है तो यह हम cardinalty भी कहते हैं ठीक है relation is a flat file flat file होती है मतलब कि उसमें एक overall data रहता है each column has a single value and each record has the same number of column यह जोना बहुत ज़रूरी है एक record के अंदर यहने कि कम होंगे number of column सभी की सभी होंगे भले बीच में null हो लेकिन सभी की सभी होने एक record के एक ही में होंगे सभी में नहीं हो सकते ठीक हम इस पूरे को एक record कहते है यह सिन कि इसका data आधा इधर है और आधा उपर वाले में ऐसा नहीं होता attribute देखिए क्या होता है characteristics or parameters of for which the data are to be stored in a relationship उसे हम attribute कहते हैं simply stated that the columns of a relation columns को ही हम attribute कहते हैं यह उपर मैंने भी आपको बताया था यही main point है ठीक है attributes which are also refer to as fields for example GUID यह सब आपका name हो गया जी का guardian का guardian का phone number address यह सब के सबाब के इसमें relation जो नाम था आपका इसमें गार्जिन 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 जो टेवल थे इसको नाम इसको बिलेशन कहते हैं उसके अदर यह सब के सब attributes हैं ऐसी देखो tuples tuples क्या है basically मैं इतना नहीं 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 रहेंगे हैं इच रो को हम tuple कहते हैं in a relationship is called a tuple in a table with n columns अगर n number of columns है a double is a relation between the n related values n related values उसमें रहेंगे हैं मिशा domain देखी क्या होता है it is a set of values from which an attribute can take a value in each row basically set of values हैं जिसके through attribute ले सकता है each row के अंदर usually a data type basically data type ही होता है यह is used to specify the domain for the attribute माले से पुद आपका पर्टिक्लर एट्रिबूट है स्में student का रोल लंबर उसके अंदर आप डाटा इंटीजर फॉर्म में ही लोगे तो डाटा टाइप होगे उसे हम domain कहेंगे और एग्जांपल इन student relation the attribute role number takes integer values and hence its domain is set of integer values ही रहेगा कुछ और में आप भी तो नहीं characters ले सकते रोल number में similarly the set of characters strength constants with the domain for the attribute as name के अंदर हम क्या लेंगे तो नेम है तो उस character strength में लेनी पड़ेगी next देखते हैं degree जैसाब उप्रम ने जिक्र किया the number of attribute इन relation is called the degree कितने attribute है उसे degree मने जाएगी for example relation guardian में आपका अगर हम देखें तो चार attributes थे चारों की तो overall two degree होगी relation की वो चार माने जाएगी cardinality the number of tuples in a relation is called the cardinality ठीक है इस बाले में हमने देखो cardinality की बारे में बात की थी कि number of rows को बोलते हैं तो इसमें देखिए एक दो तीचार पांच रोज हो गई है ठीक तो वही यह बदा रहा है कि इसमें for example the cardinality for the relation gradient is five as there are five tuples in the table अब देखिए next three important properties दी गई है relation की in a relational database model following three properties हमारी observe की गई है to a relation which makes a relation different from data file and simple table से अलग रखा जाता है relational database में देखिए क्या खास बात होती है तीन property याद दिरू रखनी relation की कौन-कौन से होती है import हो पहले वाले property क्या कह रही है attributes से related है क्या बताती है वो an attribute in a relation has a unique name हमेशे unique name होना चाहिए किसी भी एक table के अंदर दो attributes का नाम एक जैसा नहीं हो सकता सब को unique होना चाहिए sequence of the attributes of the relation is immaterial मतलब कोई matter नहीं करता कि sequence क्या है कोई चीछ पहले हो या बाद में उससे कुछ फ़रक नहीं बढ़ता क्योंकि database में वो एक overall relation के अंदर है next बात कर रहे है वो टपल से लेटेड है property टू इसमें कहता है इस टपल इन relation is distinct मतलब अलग-अलग होती है यह नहीं कि दो रोज के अंदर पूरा का पूरा data एक जैसा ही हो तो कोई फाइदा नहीं होगा इसलिए data में किसी भी database के अंदर relation database के हम बात करते हैं तो एक particular record के अंदर कोई न कोई at least one record should be one column या one attributes should be different for example data value in no two truples of relation attendance can be the identical मतलब एक जैसा data attributes में नहीं होना चाहिए थर्स इस ट्रपल of relation must be unique identified uniquely identify की जाएगे by its contents sequence of truples in a relation is immutable मतले यह भी मैंटर नहीं करता यह उपर बदा है वन a column मैंटर नहीं करता वैसे यह भी मैंटर नहीं करता even through they appear to be in tabular form नहीं करता तीसरा देखी कहता है वह rules for the state of relation एक relationship की state क्या रहेगी all data values in a attribute must be form of from the same domain मतलब एक ही type की data type के अंदर से होना चाहिए यह नहीं कि आपने roll number के ले ले लिए खुश के अंदर तो आपने integer type का data रख लिए और खुश के अंदर data रख लिए ऐसा पॉसिबल नहीं है ठीक है तो जो data type आप में दिया है वोसी के according सभी के सभी उस पर्टिक्लर एक्ट्रिबूट के अंदर वैल्यूज रहेंगी इस data value associated with an attribute must be atomic atomic होने चाहिए मतलब cannot be further divided into meaningful subpart अलग अलग पार्ट्स पी डिवाइड नहीं की जा सकती वह फॉर एक्ट्रिक्लर एक पर्टिक्लर एक्ट्रिबूट है उसका गार्जन डिलेशन का है टेंडिजिट नंबर ही होना है चाहिए which is indivisible यह नहीं की आपने चाहर डिजिट का अलग इस्तेमाल कर लिया है चाहर डिजिट का अलग इस्तेमाल कर लिया है जो अगर आप इस तरी किसे कर रहोगा तो वह यूजलेस होगा तो वह atomic रहेगा उसक गार्जन कैनोट स्पेसिपाइब मल्टिपल कॉंटेक्ट नंबर अंडर जी फोन अगर आपने जी फोन अट्रिबूट के दर दस की दस करेटर तक की दस निमरिक वेलिए कि स्पेस का एक पर्टिकलर पहले से फिक्स कर रहा है तो उसके अंदर यह नहीं कि आप दो या तीन फोन नंबर भी एड़ कर लो तो ऐसा पॉसिबल उसमें नहीं होगा जो आपने स्टर्टिंग में कर दिया उतना ही आप आप आएगा यह वेल्यू ना देखिए नल का मतलब क्या होता है यह आप लिन्या कंसेप्ट है इस यूज्ज तो रिप्रेजेंट ते वैल्यू डैट हो आपका नल रहेगा विद्जी स्कूल एथर्टीज देन जी फोन इस सेट टू बिदेनल कि अभी हमार पास प्रवाइड नहीं है डाटा इस अन्नोन है उसको नल कहते हैं एम्टी डटा अब देखिए नेक्स्ट एक कंसेप्ट है आपका कीज इन रिलेशनल डाटाबेस अ नो टू टॉट टॉट पल्स इन ए टेवल शुड है दा सेम वैलिव नहीं हो सकती किसी दो टॉट पल्स के अंदर अट्रिबुट में कुछ नहीं होना चाहिए देश देयर शुट बी एट रिस्ट वन एट्ट्रिविट इन विच डिट डाटा इस तिंक यूने और एक एक जिसके थुरू हम अलग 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 अटेंटिफाय कर सके सबको ठीक है या फिर वह और ऐसा ट्रिबुट भी हो जिसके अंदर वह नल सब्सक्राइब करना तो मस्ट होगा बहले ही वह उसके आगए आप में गार्जियन का आईडिया गार्जियन का नमबर बगारा ना दे वह अलग चीज है लेकिन उसके अंदर रोल नमबर देना ही पड़ेगा यह उनीकली इदेफाय जिसके रूख कर सके यह इसी के थुरू हम उसको हर एक टपल के रिलेशिन को के अंदर हम उसको डिस्टिंग्शियन को कर सकते हैं यह यह रोल नमबर का रिकोड यह है इस रोल के अंदर लगाएगा and how the contents of one relation be referred through another relation के एक relation के अंदर किस स्रीके से वो दूसरा relation पर refer कर पाएगा these restrictions are specified at the time of defining the database यह restrictions आपके specify की जाएगी कब जब database को बनाओगे through the different types of keys दे कौन-कौनजी मला सपोस हम बात करते हैं पहले candidate key के बारे में candidate key के है तो काफी important question exam में आता है candidate key primary key इस बागे में describe करेंगे a relation can have one or more पहले बात धान लगने candidate की एक से ज्यादा हो सकती है more attribute that takes distinct values जो ऐसी values ऐसे attributes जो uniquely identify करने के लिए capable है उन्हें candidate key कहते हैं एक से ज्यादा हो सकती है यह जी ज्यान रखने है any of these attributes can be used as uniquely identify इन में से अब कोई भी attribute uniquely identify करने के लिए use कर सकते हो तो टॉपल सो रिलेशन ठीक है लेकिन कर यह होते एक से एक से ज्यादा हो सकते हैं candidate key ध्यान रखना और वह उनकी capability होती है कि uniquely identify कर सकते हैं अब को रिलेशन के अंदर such attributes are called the candidate keys इनी को एक के कहते हैं as each of them are candidates for the primary key तो को यह लाइन अच्छी बताए गई है कि सभी कि सभी candidate है कि मतलब यहते आप elections होते हैं candidate होते हैं बहुत सारे उनमें से एक ही चुना लियाता है तो सब कि सभी candidate होते हैं जिन में से एक को हम primary की बना सकते हैं uniquely identify करने के लिए ठीक है फिलाल हम candidates की बात कर रहे है तो उनम candidate key कहते हैं यह देखिए figure 7.4 है आपके पास यह गार्जेंस है आपका student है और attendance है ठीक है इसके अंदर अगर हम सोचें तो कि यहां से आप आप guardian ID को भी ले सकते हो यहां से आप roll number को भी ले सकते हो और यहां से भी आप roll number को ले सकते हो तो इसी की बारे में बात कर रहा है गे ठीक है गार्जेंस हैस दा फोर एट्रिबीट आउट ओफ विच ओनली गार्जें आईडी और गार्जें का फोन नमबर भी यूनिकली इंडिफाय करने के लिए क्यापेबल है फोन नमबर भी आप ले सकते सबका अलग ही पाएगा आलवेस टेक यूनिक वैल्यू नहीं हो स सकती हैं इस टू अट्रिबूट्स हार था चैनरे की DR. ये match जोने इक कोई उठा यूड़ा यह कर प्रैमिर की बना सकते हैं जैसे उपर हाउट ओफ चैनरे में गीरिक की उनमें से हम सब्धेक बाएगा इक इस यह फ्याट अचे लिवीट इच собствен न हम ne अच्छा लगा उसको उने चूज किया और यूदिकली अट्टिफाय करने के लिए उसको प्राइमरी की कहते हैं ठीक है इसे को अट्रेनेट की पर कोई प्राइमरी की कुछन आ लाता है कि अब ऑल्टरनेट की तो कंडिटर की तो हुई एक से ज़्यादा उन में से एक उठाक कर तो में बना दिफ्राइमरी की चो बाकी बची है बची है ऐसी की जो प्राइमरी की बन सकती है लेकिन अभी हमने नहीं नहीं बना आइ है इन दे रिलेशन गारिजन सब्सक्राइब कर लिए तो जो आपका फोन नमबर बचा जो आपका फोन नमबर भी ठीक है तो जो बच गया वह आपका अल्टर्नेट की कहलाएगा ठीक है अब नेक्स देखते हैं कंपोजिट प्रैम्री की कुंसी होती है हिंदे बैसिकली इफ नो सिंगल एक्टरिबूट ऑफ रिलेशन ऐसे अब्ल तो यूए टेकन टुकर टेबल के這邊 के की नोगी नहीं देनलो ट्समितने करेंगे तक उसकी स्वेश करेंगे इन ऊट्रिबुट ऐज उसक लिए प्रेपर योडंड को खाल टेंग एक से ज्यादा फिसको शामिल bisher रहता है है इकलो न faut यह सहाँ एपे जार रहा है तो यह से लग रही है तो रोल नंबर से हम एक यूरेटि लिघ्वाइए उसको टेवल्रिक नहीं कर पाएंगे कि डेट हर रोज इस की एंट्री दुभारा की जाएगी सिमिलरली इनेशन एटेंडेंस डेट के लिए तो नहीं गर सकते क्योंकि इसमें भी आपके रिपीट हो रहे हैं वारबर रोल नमबर However, combining हम इन दोनों का यूज़ कर सकते हैं रोल नमबर और attendance date का together would always have the unique value हमेशे unique value मिलेगी एक पड़िकल डेट में एक पड़िकल रोल नमबर तो वो unique ही रहेगा मेशा इसलिए हम कह सकते हैं कि इसको हम relation को इस तरीकते बनाएंगे Composite की में रोल नमबर ले लिया हमने और attendance date ले लिया इन दोनों को combine कर लिया तब आपका ये एक composite primary की बन जाएगा अब next concept देखते हैं foreign key का Basically, foreign key is used to represents the relationship between the two relations दो relation के बीच में relationship बनाने के लिए foreign key के इसमाल के रहता है formula विदेशी के दूसरे table से जब उसको refer कर लिए तो इसको foreign key कहते है This means that any attribute of relation जिस हम referencing करते है विच इस used to refer contents from another दूसरे reference से लिए रहता है becomes foreign key if it is referred to the primary key of the reference table माले किसे दूसरी एक टेबल से अपने उसको लिया है वह दो पहला लाइन काफे चाहिए चाहिए simply बिम बताया गया है इसको वही चीज़ नहीं नहीं बताहिए इसको आपने reference किया है उसको foreign कहते है in some cases foreign key can take null values ले सकते है किस किस cases में if it is not in the part of primary key अगर primary key का पार्टी रखा तो obviously null values में आ सकती है the relation in which the reference primary key is defined defined की गई है उसको हम primary relation या master relation भी कहते है अब देखे इसको figure की आलप से काफी ज़री कीज़ बताया है figure number गला तरह देखे कि यहाँ पर figure number एक ही हो रहे चाहिए इस वहले figure की बात कर रहा है वो figure 7.5 नहीं है इसी 7.2 की बात कर रहा है two foreign keys in the student attendance database आशोल्स यूजिंग डाइगराव को स्कीमा डाइगराव मना आया यह नहीं पूरा पूरा वेर दा foreign key is displaced at a directed arc देखे के foreign key को हमने displayed किया है directed arc के थुरू यहाँ पर देखे directed arc कौन से देखने देखे यह यह बली आपकी सबोज हम roll number की बात कर रहे है तो it is a foreign key ठीक है clear is it यह directed arc के दुरू बताया गया है originated from it जिससे वो निकला है ending at the corresponding attribute of the primary key is the reference table अभी देखे हैं से देखे इस चीट को यहाँ पर आपका यह primary key है student table के अंदर that is roll number इसको हमने कहां से लिया इस attendance वाली table के पूरा पूरा foreign key हो गया यह जो इसके अंदर आ गया है यहाँ पर बाहरवल टेबल से देखे इसको इसको इस्तमाल कर लिया इस वाल टेबल के अंदर यह roll number आपकी फोरण की है ठीक है the underlined attributes make the primary key in the table अब जो भी हमने underline कर दिया वो primary की माना जा रहा है यहाँ पर देखे यह roll number primary की है यहाँ पर जीओ आडी primary की है यहाँ पर देखे यह foreign key इसके अंदर इस वाले टेबल का आपने इसमें राफर कर लिया तो यह यहाँ पर एक फोरण की हो गया यहाँ पर यह रोल लंबर आपका primary की है यहाँ पर जीओ आडी primary की और देखे यहाँ पर इस चेप्टर के अंदर रिस्क्राइब किया गया पाकि इसका प्रेक्टिकल आएगा next जो आपका चेप्टर है उसमें पुरा-पुरा प्रेक्टिकली वे में सब्चीर बताई गई है तो थैंक्यू फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक दिरूर कीजिए कमेंट्स कीजिए अगर कोई क्वैरी है आपकी में जल से इसका रिप्लाइए करूंगा थैंक्यू फ्रेंड्स